के दोस्तों आज हम एक हट की ड्रोयंग करने जा रहे हैं ज котор की ड्रोयंग वीडियो पूरा जरूर देखिए गा अच्छे से आपको समझ जा जायगा देखी यह सबसे पहले फर्ष बना रहे हैं जौ पुली की उसके बाद यह दिवारे बनाएंगे नीचे फर्ष बनाई उसके बाद ये दो लाइन की तो ये बन गई दिवारे ये जोंपडी की दिवारे बन गई अब क्या करना है अब हमें जोंपडी की छट बनानी है तो उसका सेंटर ले ले लेते हैं क्योंकि एक तिर्बुजाकार हम जोंपडी की छट बनाएंगे तो मैंने पहले ही ये डोट लगा लिया और उपर से डलवा आकरती में उतरती हुई जोंपडी की छट बना ली हमने ये इसकेल की सायता से हमने जोंपडी की छट बना ली अब कुछ इस प्रकार की डिजाइन के साथ इसे हम मिला देंगे तो ये जोपड़ी की छट तयार हो गई इतना करने के बाद अब हम दर्वाजा बनाएंगे ये जोपड़ी का दर्वाजा देखो कितना इजी है सेंटर में दो लाइन करेंगे और उपर से मिला देंगे तो ये जोपड़ी की ड्रोइंग बन जाएगी जोपड़ी का डोर बन गया ये डबल लाइन की और ये इस प्रकार से जोपड़ी का गेट बन जाएगा ये कुछ डिजाइन कर लेंगे यहाँ पर वेंटिलेशन होता है एक उपर रोशन दान उसमें से अंदर की गर्मी भी बाहर आती है और रोशनी भी आती है तो वो हमने बना दिया अब हम पहले दोनों तरफ दिवार बनाएंगे इस जोपड़ी के जो बाहर की तरफ जो दिवार है चारो तरफ जो बोडर है वो बनाएंगे तो यह स्केल की साहता से मैंने आर पार एक लाइन कर दी फिर इसके उपर एक और लाइन करेंगे तो यह दिवार बन जाएगी यह पीछे की तरफ दिवार है कई लोग कहेंगे कि यह जोपड़ी में गुशी हुए दिवार बिलकुल नहीं यह जोपड़ी के पीछे से एक दिवार है बाउंडरी जारी है यह हमने किया और अब यह इंटों की ड्रोइंग ऐसे करेंगे देखो इंटों की ड्रोइंग में उपर वाली एक लाइन आती है उसके सेंटर से दूसरी इंटों की लाइन शुरू होती है यह ध्यान रखना यह आसानी से इस परकार हम इंट की ड्रोइंग कर देंगे और थोड़ी टेड़ी मेड़ी भी होनी चाहिए जिससे इंट लगे ज़्यादा मेजरमेंट से नहीं हो तो यह जोपड़ी बन गई पीछे की दिवार बन गई अब जो जो जोपड़ी की छट है उसमें कुछ इस परकार के डिजाइन दिखेंगे इस परकार के उसमें कोलम्स रखे हुए एक के उपर एक तो उसकी डिजाइन कुछ इस परकार से होगी देखिए सरलता पूरवक कीजिए सावदानी से कीजिए डरने की बिलकुल जुरत नहीं है हाथ पे कंट्रोल रखे करना है बड़ी आसानी से ड्रोइंग हो जाएगी तो यह देखिए हमारी चट भी कंप्लीट हो गई यह हमने जोंपड़ी की इंटों की ड्रोइंग की है कुछ इस परकार से यह देखिए एक इंट का सेंटर लेके दूसरी इंट का कट लेना है हमें एक इंट के सेंटर से दूसरी इंट का कट लेना है बड़ी आसानी से दिवार बन जाएगी ये देखो जहुपड़ी बन गई जहुपड़ी की छत बन गई और दिवार बन गई अब इसमें ऐसे शेडिंग कर देते हैं पैंसिल से चाहो तो आप कलर भी कर सकते हैं इसकी स्पीड बढ़ा देता हूँ थाकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो तो इस परकार्षी गार देता हैं ये दिवार की जो शेडिंग थी वो हमने कंप्लीट कर ली अब हम जिछत की शेडिंग है उसको करेंगे कुछ इस परकार से उपरी तरफ शेडिंग डालेंगे और अब हम बैक ग्राउंड में जो दिवार है उसकी शेडिंग कुछ इस परकार से करेंगे तो इस परकार सरलता पूरो का अब शेडिंग से जो पडी की ड्रोइंग बना सकते हैं इसका बैक ग्राउंड भी हम ले लेंगे इस परकार से और अब हम जमीन में थोड़ी शेडिंग कर देते हैं नीचे जी जमीन है उसमें शेडिंग कर देंगे कुछ इस परकार से और ये हमारा वर्क कम्प्लीट हो गया ये ड्रोइंग कम्प्लीट हो जाएगी ऐसे कि आएगय है अजाना आएगाइए खरकार साथ हम आएगी हैं बाल खरकार से जाएट भी हमाराा वार्क कर दकते हैं नाएगा दूर्म 29, 1940, कैसे जाएज। hip-क्रा आए1 झाल झाल